Hello everyone, welcome back to the class and good evening to all of you. तो आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे UPSC का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और आज के लिए topic उठाया मैंने accounting for share capital transactions. लेकिन आज कुछ अलग होने वाला है। क्या अलग होने वाला है जानते हैं क्वेश्चन पढ़ के। तो यहाँ पे नॉर्मल हमारी जर्नल एंट्रीज नहीं होंगी, लेकिन कुछ अलग होगा, वो हम क्वेश्चन पढ़ के जानेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं UPSC के लिए और आपने ऑप्ट किया है ऑप्शनल में मैनेजमेंट या कॉमर्स, तो जल्दी से Anuj Jindal पे जाके UPSC में मैनेजमेंट ऑप्शनल और कॉमर्स ऑप्शनल पे जाके एनरोल कर लीजिए, ठीक है। तो अब पढ़ते हैं क्वेश्चन। तो क्वेश्चन क्या है? ABC Limited invited application for 1 lakh equity shares of rupees 100 each at a discount of 6% payable as under. तो on application 25, on allotment rupees 34, on first and final call rupees 35. The applications were received for 90,000 shares. इसका मतलब क्या हो गया हमारा कि हमारा ये क्या हुआ है, अंडर सब्सक्राइब्ड हुआ है। And all of these were accepted. All payments due were received except first and final call on 1000 shares, which were forfeited after doing all the legal formalities. 500 shares out of them were reissued at 90 each at a fully paid. Pass journal entries in the cash book. देखो चेंज क्या, अब तक जो भी हमने accounting ट्रांजैक्शन से क्वेश्चंस करे थे तो हम क्या करते थे, सारी की सारी जर्नल एंट्रीज पास करते थे। लेकिन इस क्वेश्चन में मेंशन है हमें प्रिपेयर करनी है cash book, और जो एंट्रीज कैश ट्रांजैक्शन से रिलेटेड होती हैं वो कहाँ चली जाएंगी, cash book में, और जो बच जाएंगी वो कहाँ चली जाएंगी, हमारी जर्नल बुक में। तो बहुत ही सिंपल और छोटा सा क्वेश्चन है आज की क्लास के लिए। बट इस बार चेंज क्या है, चेंज है कि हमें cash book प्रिपेयर करनी है। मतलब हमें ध्यान रखना है जर्नल एंट्रीज पास करते वक्त जो हमारी कैश से रिलेटेड ट्रांजैक्शंस हैं वो हमारी कैश cash book में हम शो कर देंगे, ठीक है। बची हुई हमारी जर्नल बुक में शो होंगी। तो एक ये छोटा सा चेंज, और जल्दी से इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हैं, ठीक है। तो फॉर्मेट मैंने ड्रॉ कर लिया है, एक cash book कर, यहाँ पे डेबिट क्रेडिट, फिर मैंने एक जर्नल एंट्री का फॉर्मेट बना लिया है। तो अब क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं। तो शेयर कैपिटल ट्रांजैक्शन में सबसे पहले क्या होता है हमारा, सबसे पहले हमारे को शेयर एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड होती है। क्या होती है, शेयर एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड। तो शेयर एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड कितनी होगी, देखो टोटल कंपनी इशू करना कितने चाहती थी, 1 लाख शेयर्स, लेकिन कितने लोगों ने अप्लाई किया, अप्लाई किया सिर्फ 90,000 शेयर्स के ऊपर। तो हमारे को जो एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड होगी वो कितनी अमाउंट, कितने शेयर्स पे होगी, 90,000 पे। मतलब 90,000 पे हमें कितने रुपीस मिलेंगे, 90,000 शेयर्स पे हमें मिलेंगे एप्लीकेशन के 25 रुपीस। तो ये अमाउंट हो जाएगी हमारी Ninety thousand into twenty five, तो ये आ जाएगा टू लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो हमारी नॉर्मली एंट्री क्या होती है, बैंक या फिर cash account debit to share application account. अब हमें ध्यान रखना है, हमें cash book प्रिपेयर करनी है, तो इस केस में हम क्या करेंगे, ये जो एक कैश की ट्रांजैक्शन है इसे हम cash book में शो करेंगे। तो एंट्री क्या होती है, cash book account debited, तो रीजन क्या था, to equity share application account, equity share application account. क्या अमाउंट रहेगी, ट्वेंटी टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। ठीक है, जोन जोन सी कैश की ट्रांजैक्शंस होंगी उन्हें हमें जर्नल एंट्रीज पास करने की बजाय cash book में रिकॉर्ड करना है। फिर नेक्स्ट काम क्या होता है, जब हम शेयर एप्लीकेशन मनी को ट्रांसफर करते हैं। अब ट्रांसफर के केस में अगर हमारा रिफंड वाला केस होता है, जब प्रो राटा अलॉटमेंट होती है और रिफंड वाला केस होता है, तो हमें cash book में जाना होता है, तब हमारी बैंक अकाउंट की ट्रांजैक्शन होती है। अभी सिर्फ शेयर एप्लीकेशन को हर जगह ट्रांसफर करना है तो इसमें हमारी cash book में नहीं होगी, तो हम इसे नॉर्मल जर्नल बुक में रिकॉर्ड कर लेंगे। तो सेकेंड एंट्री क्या होती है हमारी कि हम शेयर एप्लीकेशन मनी को ट्रांसफर करते हैं। तो शेयर एप्लीकेशन मनी को ट्रांसफर करूंगा तो equity share application, equity share application account debited, कितनी अमाउंट से, ट्वेंटी टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो ये एक शायद गलती से एडिट हो गया तो ये कॉलम नहीं क्रिएट होगा, ठीक है ना। तो ट्वेंटी टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, और ये सारा पैसा कहाँ ट्रांसफर हो जाएगा, इक्विटी शेयर कैपिटल में, to equity share capital account, twenty two lakh fifty thousand rupees. ठीक है, अब नेक्स्ट में चलते हैं। अच्छा, एक चीज और ध्यान रखनी है, बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्वेश्चन में दिया हुआ है कि हंड्रेड रुपीज का है जो कि डिस्काउंट पे इशू किया गया है। अब जब डिस्काउंट पे इशू किया गया है तो जनरली मैक्सिमम केस में जब क्वेश्चन में गिवन नहीं होगा, हम कहाँ लेंगे कि डिस्काउंट हमारा जो गिवन है, जो प्रोवाइड किया गया है, वो अलॉटमेंट के टाइम पे प्रोवाइड किया गया है। ठीक है, जैसे हम प्रीमियम के केस में क्या करते थे, जब क्वेश्चन में मेंशन नहीं होता तो हम अलॉटमेंट में कंसीडर कर लेते थे कि प्रीमियम जो हमारा पे कर रहे हैं शेयर होल्डर्स वो अलॉटमेंट के टाइम पे कर रहे हैं। सिमिलरली डिस्काउंट के केस में भी हम क्या करेंगे कि जो डिस्काउंट पे करा गया है वो किस केस में पे करा गया है, अलॉटमेंट के, अलॉटमेंट वाली इंस्टॉलमेंट में दिया गया है डिस्काउंट। तो देखो अलॉटमेंट में टोटल अमाउंट थर्टी फोर रुपीज है, मतलब जो हमने शेयर होल्डर से अमाउंट मांगी वो थर्टी फाइव, थर्टी फोर रुपीज है, लेकिन एक्चुअल में मिलनी कितनी चाहिए थी, सिक्स रुपीज का हमने डिस्काउंट दिया तो एक्चुअल में मिलनी फोर्टी चाहिए थी, हमने उन्हें डिस्काउंट दिया सिक्स रुपीज का और उन्हें बोला कि आप थर्टी फोर रुपीज पे करो। तो इस पॉइंट का ध्यान रखना है, ठीक है। अब क्या ध्यान रखना है, हमने कितनी अमाउंट मांगी, सेम, सेम चीज करेंगे। पहला क्या होता है, पहला share application money received, share application money transfer. उसके बाद नेक्स्ट काम क्या होता है, allotment money due, allotment money received. तो अब टाइम है अलॉटमेंट मनी को ड्यू करने का। तो अलॉटमेंट मनी को ड्यू करने के लिए नॉर्मल एंट्री पास होगी। तो हम करेंगे क्या, equity share allotment account debited to equity share capital account. हमने क्या बोला, एक्चुअली में रिसीव्ड कितने होते हैं, फोर्टी रुपीज। मतलब शेयर कैपिटल में तो हम टोटल अमाउंट ही ट्रांसफर करेंगे, कितनी, फोर्टी रुपीज। तो फोर्टी मतलब नाइन्टी थाउजेंड इंटू फोर्टी, तो ये अमाउंट आ गई थर्टी सिक्स लाख रुपीज। तो थर्टी सिक्स लाख रुपीज तो हम शेयर कैपिटल में ट्रांसफर करेंगे, लेकिन हमने शेयर होल्डर से थर्टी सिक्स लाख रुपीज नहीं मंगवाए, हमने उन्हें फोर रुपीज का, सिक्स रुपीज का डिस्काउंट दिया। सिक्स रुपीज का डिस्काउंट दिया था ना, सिक्स परसेंट ऑन हंड्रेड, सिक्स रुपीज ही हो गया। तो सिक्स रुपीज का डिस्काउंट दिया था, तो नाइन्टी थाउजेंड पे, नाइन्टी थाउजेंड पे सिक्स रुपीज हो गए हमारे फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड रुपीज। मतलब ये डिस्काउंट का खर्चा कौन उठाएगा, इसे हम एज एक्सपेंस मानेंगे। एक्सपेंसेस को क्या करते हैं हम, डेबिट करते हैं। तो discount on issue of shares account debit, expense था फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। फिर जो बचा हुआ पैसा है थर्टी सिक्स लाख में से फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड का हमने डिस्काउंट दे दिया, तो बच कितना गया, ये बच गया हमारा थर्टी लाख सिक्सटी थाउजेंड, थर्टी लाख सिक्सटी थाउजेंड। ये हमें अलॉटमेंट मनी हमने ड्यू कर दी है, तो थर्टी लाख सिक्सटी थाउजेंड हमने अलॉटमेंट मनी ड्यू कर दी है, ठीक है। नेक्स्ट एंट्री क्या होती है, अलॉटमेंट पहले एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड हुई, एप्लीकेशन मनी ट्रांसफर करी, allotment money due, allotment money received. अब जब अलॉटमेंट मनी रिसीव्ड हो रही है, मींस हमारे पास कैश आ रहा है, तो हमें जर्नल एंट्री पास नहीं करनी, cash book में इसकी ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करेंगे। तो हमारे पास पैसा आ रहा है, किस रीजन से आ रहा है, अलॉटमेंट के कारण आ रहा है, कितना आ रहा है, कितनी अमाउंट थी, thirty lakh sixty thousand, thirty lakh sixty thousand rupees, thirty lakh sixty thousand rupees, ठीक है। अब थर्ड काम करना है, call money due, call money received, ठीक है। कॉल मनी ड्यू करते हैं सबसे पहले, तो थर्ड एंट्री क्या हो जाएगी हमारी कॉल मनी ड्यू करने की, तो equity share first and final call account debited to equity share capital account.
तो कितनी अमाउंट है, 90,000 शेयर्स पे ड्यू करेंगे और कितनी ड्यू करेंगे हम, 90,000 पे 35 रुपीज़। तो 90,000 इंटू 35 हो गया हमारा, ये आ गया हमारा 31,50,000, 31,50,000। ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट काम क्या है, हमारी फाइनल कॉल है वो रिसीव्ड होगी, लेकिन हमें यहाँ पे ब्रेक लेना है। क्यों ब्रेक क्यों लेना है, हमें ध्यान रखना है कि हमें क्वेश्चन में गिवन है कि हमारा जो पेमेंट है वो सबसे रिसीव्ड नहीं हुई है, यहाँ पे कॉल इन एरियर्स हुए हैं, जो 1000 शेयर्स थे उन्होंने पेमेंट नहीं करी है, तो बचे हुए 89,000 ने फुल पेमेंट कर दी होगी। 89,000 वालों को पास से हमारे पास 35 रुपीज़ आ गए होंगे, तो इतने तो हमारे कैश में ट्रांसफर हो जाएंगे। 89,000 शेयर्स वालों से तो फुल पैसा आया होगा 35 रुपीज़, तो ये अमाउंट तो हमारी कैश में ट्रांसफर हो जाएगी। कितनी आई है, 31,15,000। To equity share first and final call account 31,50,000, 31,15,000, 31,15,000। ध्यान रखना फर्स्ट एंड फाइनल जो कॉल थी उसको पूरी की पूरी अमाउंट पे नहीं करनी। क्यों, हमारे यहाँ पे कॉल इन एरियर्स हुए हैं, 1000 शेयर्स ने पेमेंट नहीं करी, तो मतलब कितनों ने पेमेंट करी होगी, 89,000 वालों ने। 89,000 पे कितने, कितने पे करे होंगे उन्होंने, 35 रुपीज़, जो कि हमारे आगे thirty one thousand fifteen, thirty one lakh fifteen thousand rupees. ठीक है। उसके बाद अब जो कॉल इन एरियर्स है उसकी एंट्री पास कर देंगे, हम एक call, call in arrears account खुलवा लेंगे। तो कॉल इन एरियर्स का अकाउंट क्या हो जाएगा, टू, ये आ जाए equity share first and final call account debited. एक शेयर पे 35 रुपीज, तो कितनी अमाउंट हो गई, 35,000, 35,000 डेबिट हो जाएगी। हमने एक सेपरेट अकाउंट क्रिएट कर दिया, क्या, call in arrears account, call in arrears account 35,000 rupees. ठीक है। Application money received, application money transferred, हमारी allotment money due, allotment money received. Second काम, लास्ट काम क्या कर दिया, first and final call due, first and final call received, और जिन्होंने की नहीं रिसीव हुई थी उन्हें कॉल इन एरियर्स में ट्रीट कर लिया। हाँ, बिना कॉल इन एरियर्स के भी हम क्वेश्चन कर सकते हैं। ठीक है, स्पेसिफिकली मेंशन नहीं है क्वेश्चन में, तो हम डिसाइड कर सकते हैं कि फर्स्ट एंड फाइनल कॉल वाले अकाउंट में ही हम उस रिमेनिंग अमाउंट को 35,000 रुपीज़ को पड़े रहे। लेकिन इस केस में मैं call in arrears account create कर रहा हूँ, it's totally on your choice. ठीक है, नेक्स्ट काम बोला गया है हमें फॉरफिट करने हैं शेयर्स। फॉरफिट करने हैं शेयर्स, सारे के सारे शेयर्स फॉरफिट कर देंगे। जब शेयर्स को हम फॉरफिट करते हैं तो सबसे पहले क्या करते हैं, रिवर्स एंट्री पास करते हैं कि मतलब जो पैसा हमने शेयर कैपिटल में ट्रांसफर किया होगा उसे उठा के हम वापसी ले आएंगे, क्योंकि अब वो शेयर्स कैंसिल हो रहे हैं। शेयर्स कैंसिल हो रहे हैं तो जो अमाउंट शेयर कैपिटल में उसे रिड्यूस करना है, उसको रिड्यूस करने के लिए हम क्या कर देंगे, उसको डेबिट कर देंगे। तो equity share capital account debited, कितने शेयर्स थे, थाउजेंड शेयर्स थे, थाउजेंड शेयर्स पे फेस वैल्यू कितनी थी, हंड्रेड रुपीज़ की, तो वन लाख रुपीज़ आ गया ये, है ना। फिर उसके बाद जो कॉल इन एरियर्स है, अब तो ये पैसा आएगा नहीं तो इसे कैंसिल कर देंगे हम। Call in arrears account thirty five thousand rupees. जो डिस्काउंट दिया था उसको भी कैंसिल करेंगे, क्योंकि डिस्काउंट तो अब हुआ ही नहीं, क्योंकि उसने शेयर्स खरीदे ही नहीं, मतलब शेयर्स कैंसिल हो चुके हैं, तो डिस्काउंट को भी कैंसिल करेंगे। Discount on issue of shares account credited कितना था, सिक्स रुपीज़ का डिस्काउंट था, थाउजेंड शेयर्स हो गए तो कितनी अमाउंट हो गई, सिक्स थाउजेंड रुपीज़। जो बैलेंसिंग फिगर आ गई वो आ गई शेयर फॉरफिटेड अकाउंट में। ये कितनी हो जाएगी, वन लाख में से फोर्टी वन थाउजेंड माइनस करे तो ये आ गई फिफ्टी नाइन थाउजेंड, जरूरत ही नहीं है हमें इसे की। और इसको अगर टैली करना हो तो ध्यान से देखो, अगर चेक करना हो कि हमारा आंसर सही है नहीं है। देखो पहले जो शेयर होल्डर है उसने पच्चीस रुपये दिए होंगे, पच्चीस रुपये के बाद उसने चौंतीस रुपये दिए, तो टोटल कितने दिए, फिफ्टी नाइन दिए, थाउजेंड शेयर्स थे तो फिफ्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़। तो वही हमारा पैसा, देखो उसे वापसी तो करेंगे नहीं जब कैंसिल हुए, ये जो पैसा उसने दे दिया फिफ्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़, वापसी तो करेंगे नहीं, इसको हम कहाँ ट्रांसफर कर देते हैं, शेयर फॉरफिटेड अकाउंट या शेयर फॉरफिटेड अकाउंट में, ठीक है। अब नेक्स्ट काम क्या है हमारा, हमारा नेक्स्ट काम है री इशू करना। अब री इशू में हमें ध्यान रखना है, हमने फॉरफिट करे हैं थाउजेंड शेयर्स, फॉरफिट कितने करे हमने, फॉरफिट करे हैं थाउजेंड शेयर्स और री इशू कर रहे हैं सिर्फ फाइव हंड्रेड शेयर्स, ठीक है। तो री इशू में हमारे पास जो अमाउंट आएगी वो कितनी अमाउंट आएगी, फाइव हंड्रेड के अकॉर्डिंग आएगी, आएगी ना आएगी थाउजेंड रुपीज़ के अकॉर्डिंग। और जो हमने री इशू करे हैं वो भी नाइन्टी में करे हैं, मतलब हंड्रेड रुपीज़ का शेयर को हमने री इशू किया नाइन्टी रुपीज़ में, मतलब कितने रुपए का डिस्काउंट हो गया, टेन रुपीज़ का। अब जनरल प्रीमियम और नॉर्मल वाले केस में क्या होता था, जब पार वैल्यू पे इशू होते थे, हम जो डिस्काउंट की अमाउंट थी फोर फीचर से कैंसिल कर लेते थे, यही करते थे। लेकिन डिस्काउंट वाले केस में हमें याद रखना है कि सबसे पहले हम डिस्काउंट को लेंगे। क्यों? जब हमने पहले इशू करे थे डिस्काउंट पे छह रुपए, तो इस वाले को भी हमने सिक्स रुपीज डिस्काउंट में दिया, हम ये मानेंगे, और बचे हुए जो फोर रुपीज एक्स्ट्रा डिस्काउंट दे दिया वो हम यूटिलाइज करेंगे फॉरफीचर से।
समझ आया? दोबारा समझाऊं। जनरल केस में जो टेन रुपीज डिस्काउंट है, अगर यह पार पे या प्रीमियम पे इशू होता था शेयर्स, तो जो टेन रुपीज का डिस्काउंट था उसे हम सीधा ट्रांसफर, मतलब उसको हम कहाँ से निकालते थे, फॉरफीचर अकाउंट से। लेकिन इस केस में जहाँ इशू भी हमने डिस्काउंट में किया है तो उस सिक्स रुपीज को जो हमने इशू के में डिस्काउंट था उसको पहले सब्ट्रैक्ट करेंगे, जो रिमेनिंग अमाउंट है फोर रुपीज वो हम निकालेंगे फॉरफिट अकाउंट से। तो एंट्री क्या होती है जनरली, देखो एक नॉर्मल सेंस में एंट्री क्या होती है इसकी, नॉर्मली इसकी एंट्री होती है कि हमारे पास बैंक में पैसा आएगा, बैंक अकाउंट डेबिटेड है ना, फिर discount on issue of shares जो सिक्स रुपीज का डिस्काउंट दिया डेबिटेड, फिर उसके बाद क्या होता है जो चार रुपए का एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिया वो कहां से निकालेंगे, फॉरफिटेड अकाउंट से, तो शेयर फॉरफिटेड अकाउंट, और ये सारा पैसा जो टोटल वैल्यू है वो कहां चली जाती है, शेयर कैपिटल में। यही होता है। तो बैंक में कितने रुपए जाएंगे, नब्बे रुपए हमारे बैंक में जाएंगे, सिक्स रुपीज का discount on issue of shares, four rupees का हमारा क्या हो गया फॉरफिटेड में जो डिस्काउंट दिया, मतलब जो एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिया वो फॉरफीचर से निकालेंगे, और टोटल सौ रुपए हमारे शेयर कैपिटल में ट्रांसफर होंगे। ठीक है, लेकिन अब हमें ध्यान रखना है, नॉर्मल केस में तो हम ये एंट्री पास कर देते हैं, इधर हमें कैश बुक प्रिपेयर करनी है और इधर एक एंट्री है बैंक की एंट्री, तो बैंक वाली अमाउंट हमारी कहाँ चली जाएगी, कैश बुक में, तो उधर हम शो करेंगे। ठीक है, इसे कहाँ शो करेंगे, कैश बुक में शो करेंगे। तो कहाँ से हमारा रीजन क्या रहेगा, to share capital, to share capital, to share capital account कितनी अमाउंट हो गई, नाइन्टी रुपीज हो गई, फाइव हंड्रेड शेयर्स हैं, नाइन्टी इंटू फाइव हंड्रेड, इतना हमारे पास पैसा आएगा फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज। हाँ, इधर मैं एक कंबाइंड एंट्री मारने की बजाय अलग अलग एंट्री भी पास कर सकता था कि पहले शेयर एप्लीकेशन में ट्रांसफर करता पैसा, फिर शेयर एप्लीकेशन से कहाँ ट्रांसफर करता, शेयर कैपिटल में। ठीक है, लेकिन मैंने यहाँ पे कंबाइंड एंट्री मार दी है। अब नेक्स्ट चीज क्या है हमारे पास, जो बच गए दो एंट्रीज उनको, उसको हम जनरल बुक में रिकॉर्ड करेंगे, जो हमारी होंगी एंट्री नंबर सिक्स होगी हमारी discount on issue of shares account debited. क्या अमाउंट आएगी, देखो डिस्काउंट सिक्स रुपीज का था, फाइव हंड्रेड शेयर्स तो थ्री थाउजेंड रुपीज हो गए। ठीक है, और शेयर फॉरफिटेड अकाउंट जो एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिया हमने वो कितने रुपए का दिया, वो दिया फोर रुपीज का, फोर रुपीज का कितने शेयर्स थे, फाइव हंड्रेड, तो ये हो जाएगा two thousand rupees to share capital account.
कितना आ गया टोटल? 5000। अब बच्चे क्या गलती करते हैं कि शेयर कैपिटल ऊपर कितना दे रखा है, शेयर ऊपर कैपिटल दे रखा है हमारा 100 रुपीज़ के अनुसार, तो 100 रुपीज़ के अनुसार 50 करेंगे तो 50,000 होना चाहिए, लेकिन ध्यान रखना 45,000 तो हमने यहाँ ट्रांसफर कर दिया, बचा हुआ 5,000 वो रहा, उसकी एंट्री ये रही। ठीक है, ये हमारा हो गया शेयर रीइश्यू। अब नेक्स्ट काम क्या बचता है हमारा कि जो एक्स्ट्रा फॉरफीचर में पैसा बचा हुआ है उसे कहाँ ट्रांसफर करना, कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर करना। और इसको ट्रांसफर करते वक्त हमें ध्यान रखना है, देखो टोटल शेयर जो हमारा फॉरफिटेड अकाउंट में पैसा आया वो आया 59,000 रुपीज। यहाँ पे मैं तुम्हें समझा देता हूँ, टोटल आया 59,000 रुपीज। 59,000 कितने शेयर्स के लिए आया है? 59,000 आया हमारा 1000 शेयर्स के लिए, 1000 शेयर्स हमने फॉरफिट किए थे, है ना, लेकिन हमने रीइश्यू कितने करे हैं? 500 शेयर्स। रीइश्यू हमने 500 शेयर्स करे हैं। जब 500 हम शेयर्स रीइश्यू करे हैं, मतलब सिर्फ हम इस थर्टी नाइन था-, 59,000 में से सिर्फ 500 शेयर्स का ही पैसा निकालेंगे, बाकी जो रीइश्यू नहीं हुए 500 शेयर्स उसका भी वहीं पड़े रहने देंगे, ताकि इन फ्यूचर अगर हम रीइश्यू करते हैं तो उसको तब यूटिलाइज करेंगे। तो फिफ्टी फाइव हंड्रेड शेयर्स पे मतलब इसको हमें हाफ हाफ में डिवाइड कर देना है, तो 59,000 का हाफ हो गया हमारा 29,500 रुपीज। 29,500 रुपीज हमारे पास 500 शेयर्स के लिए बचे हुए हैं, और जो बचे हुए 500 शेयर्स हैं जिन्हें हमें रीइश्यू नहीं करा, उनके जो 29,500 रुपीज हैं अभी वो फॉरफिटेड अकाउंट में ही शो होने पड़ेंगे। अब इन 500 के जो हैं इनकी जो प्रोपोर्शनेट है, इनका जो शेयर है वो है 29,500 जो शेयर्स रीइश्यू कर दिए, उसके लिए जो हमारे पास फॉरफिट अकाउंट में पैसा पड़ा है वो पड़ा है 29,500। रीइश्यू के टाइम पे हमने यूज करा सिर्फ कितना, 2,000 रुपीज। कितना यूज करा सिर्फ 2,000 रुपीज। 2,000 रुपीज यूज करा, मतलब अगर इसमें से मैं 2,000 रुपीज माइनस कर दूंगा तो बचे हुए हमारे 27,500 रुपीज जो एक्स्ट्रा बच गए उसको हम ट्रांसफर करेंगे कैपिटल रिजर्व में। ध्यान रखना 59,000 में से सिर्फ 2,000 माइनस करके ना कर देना, क्योंकि रीइश्यू कम हुए हैं, सारे रीइश्यू होते तो मैं 59,000 में से 2,000 माइनस कर देता। अभी रीइश्यू सिर्फ कितने हुए हैं हमारे 500 शेयर्स, तो उनके अकॉर्डिंग जो पैसा बचा 27,500 उसे मैं कहाँ ट्रांसफर करूंगा, शेयर कैपिटल अकाउंट में। तो share forfeited, sorry capital reserve account में, share forfeited account debited to capital reserve account, कितना आ जाएगा 27,500।
मैं फिर बता रहा हूँ ये दो कॉलम नहीं बनते, ये गलती से बना था, ठीक है ना, ये मिस प्रिंटिंग हो गई है, ठीक है। यहाँ पे ये इनकी एंट्रीज खत्म हुई, ठीक है। और आपको ध्यान रखना है ये फॉर्मेट आपको एक प्रॉपर लिखना है, उसमें नरेशंस वगैरह भी लिखनी है पेपर में, फिर इंट्रोडक्शन कंक्लूजन वगैरह भी लिखना है जो हम क्लास में डिस्कस करते हैं। ये सिर्फ मैं मेथड रिकॉल करा रहा हूँ कि हमें एंट्रीज में अमाउंट कैसे डालनी है, क्या वे होना चाहिए करेक्ट, क्या सोचने का वे होना चाहिए, वो हमने क्वेश्चन में डिस्कस किया। प्रेजेंटेशन अलग लेवल की होगी UPSC में, हमें इंट्रोडक्शन भी देना है, फिर नरेशंस भी लिखनी है, फिर कंक्लूजन्स भी देने हैं, ठीक है। That's all for today. Bye bye, take care, see you soon.